हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं सब लोग? I hope सब लोग अच्छे होंगे, बेहतर होंगे और स्वस्थ होंगे। तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं सेवन्थ जैन के Current Affairs, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट Current Affairs हैं। और guys welcome to AffairsCloud learn to lead. तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट Current Affairs, जिसमें दो बेस्ट इमेजेस आप देख रहे हो, लेकिन आज हम डिस्कस करेंगे टेन टू इलेवन बहुत ही इंपॉर्टेंट Current Affairs. और वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक देखेंगे और साथ ही साथ वीडियो को यार आगे बढ़ने से पहले लाइक ज़रूर कर दें और शेयर ज़रूर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। दो ही तीन काम मैं आपको कहता हूं कि ये कर लो और आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स या और बहुत ज़्यादा वीडियोस जो हैं वो मिलने वाली हैं। तो आगे बढ़ने से पहले एक दो चीज़ें मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। एक है अफेयर्स क्लाउड की सब्सक्रिप्शन, कि आप हमारी जो सब्सक्रिप्शन है वो बाय कर सकते हैं, बहुत ही कम प्राइस पे आप बाय कर सकते हैं इसको। और इसके दो मेथड्स हैं, या तो आप हमारी वेबसाइट पे चले जाएं, वेबसाइट AffairsCloud.com slash current affair, या फिर आप सीधा ही कहां पे जा सकते हैं, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक गिवन है, उस लिंक पे आप जाएंगे तो आप सीधा ही जो है वो सब्सक्रिप्शन एरिया में पहुंच जाएंगे। आपको हम सब्सक्रिप्शन में क्या प्रोवाइड करेंगे, आपको मिलेगी डेली पीडीएफ। डेली पीडीएफ में दो पीडीएफ्स मिलेंगे आपको, जिसमें एक में थ्योरेटिकल Current Affairs होंगे, एक में क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में Current Affairs होंगे, जिस तरह से हम वीडियो में डिस्कस करते हैं। तो उसमें हमने अलग तरह से क्वेश्चन बनाए होते हैं, तो वो आप वहां से देख सकते हैं। वीकली पीडीएफ होगी, जिसमें आप वीक वाइज जो है वो Current Affairs को पढ़ सकते हो ताकि आप रिवाइज भी कर सको। वीकली टेस्ट होगा, अपने आप को इवेल्युएट कर सकते हो कि मुझे कितने Current Affairs याद रहते हैं या नहीं रहते। मंथली पीडीएफ जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट सेक्शन है, और इसमें हम आपको पांच तरह की पीडीएफ्स प्रोवाइड कर रहे हैं, जिसमें पहली पीडीएफ जो है वो स्टडी पीडीएफ है, मतलब उसमें हम आपको थ्योरेटिकल Current Affairs प्रोवाइड कर रहे हैं। दूसरी PDF question and answer PDF है, जिसमें हम आपको जितने भी थ्योरेटिकल Current Affairs हैं वो हम आपको क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में प्रोवाइड कर रहे हैं। नेक्स्ट पॉकेट पीडीएफ होगी, जिसमें जो आप जल्दी जल्दी से Current Affairs को रिवाइज करना चाहते हो तो ये पीडीएफ आपको हेल्प करेगी। नेक्स्ट बैंकिंग फाइनेंस और इकोनॉमी पीडीएफ, जो कि उन बच्चों के लिए खास करके हम तैयार करते हैं जो बैंकिंग एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं या फिर इंश्योरेंस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। नेक्स्ट लास्ट सेक्शन हमारा होता है टॉप हंड्रेड Current Affairs का, मतलब पूरे महीने के टॉप हंड्रेड Current Affairs जो हमारी टीम चुनती है उसमें से हम आपको जो है वो क्या करते हैं, वो top hundred current affairs question and answer format में प्रोवाइड करते हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा चांस होते हैं कि वो एग्जाम में आएगा। तो ये सारी चीज़ें आपको हर महीने हम प्रोवाइड करते हैं और इसकी सब्सक्रिप्शन जो है वो हमारी वेबसाइट पर भी और साथ ही साथ एक लिंक गिवन है उसमें भी अवेलेबल है, लेकिन बहुत ही कम दाम पे हम दे रहे हैं और उसके ऊपर भी हम आपको दस परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट दे रहे हैं। आपको कैसे मिलेगा ये टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट? अगर आप इस कोड को यूज करते हो ash10 को, तो आपको एक्स्ट्रा टेन परसेंट डिस्काउंट जो है वो मिल जाएगा। तो हम स्टार्ट करते हैं आज का 7 January का वीडियो, लेकिन उससे पहले जो है आपने चैनल को लाइक कर देना है, सब्सक्राइब कर देना है और साथ ही साथ वीडियो को भी जो है वो लाइक और सब्सक्राइब जो है वो जरूर कर दें। तो हम स्टार्ट करते हैं फिर आज का वीडियो पहले सेक्शन के साथ, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सेक्शन है, जिसमें पहला क्वेश्चन क्या कहता है, डीआरडीओ And which metro rail corporation signed an MOU through which DRDO will provide technical support for treatment of human waste in the metro rail network. तो डीआरडीओ एक नई टेक्नोलॉजी यूज कर रहा है कि जो मेट्रो रेल में जो ह्यूमन वेस्ट है तो उसको किस तरह से जो है वो हम टेक्निकल अचीवमेंट के थ्रू या टेक्निकल नेटवर्क के थ्रू किस तरह से हम उसको बायोडिग्रेडेबल फॉर्म में जो है वो कन्वर्ट कर सकते हैं, मतलब उसको किस तरह से जो है वो आगे यूज किया जा सकता है। तो आंसर क्या होगा? आंसर आप मेरे साथ मैच कर सकते हैं, वीडियो को पॉज कर सकते हैं। यहाँ पे दो चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है, एक तो डीआरडीओ, एक उस मेट्रो रेल कॉर्पोरेशन का नाम जो कि मैं आपसे पूछ रहा हूं, और आंसर क्या होगा इसका? महाराष्ट्र मेट्रो रेल कॉर्पोरेशन, मतलब मुंबई मेट्रो रेल कॉर्पोरेशन के साथ ये साइन किया गया है। तो आप यहां पे देख सकते हैं DRDO signs with Maharashtra metro implementation of advanced bio digester MK2 technology in metro rail network. तो इसको याद रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और मैं किसकी बात कर रहा हूं? मैं कर रहा हूं मेट्रो रेल कॉर्पोरेशन की। और एक नई टेक्नोलॉजी है जो डीआरडीओ ने तैयार की है जिसका नाम है बायो डाइजेस्टर, मतलब आ, किस तरह से जो आ, वेस्ट है, जो ह्यूमन वेस्ट है उसको डाइजेस्ट करेगा ये बायो बायोडिग्रेडेबल, उसको क्या करेगा, डाइजेस्ट करेगा। तो MK2 technology का इसमें यूज होगा, ये टेक्नोलॉजी का नाम है, तो इसको याद करना है। और इसमें बहुत ही एक इंटरेस्टिंग चीज है कि ये कन्वर्ट करेगा ह्यूमन वेस्ट को यूजेबल वाटर एंड गैसेस में। ये बहुत ही मतलब एक अलग तरह की चीज है जिसको आप कुकिंग में और इरिगेशन पर्पस के लिए पानी को जो है वो क्या कर सकते हो, यूज कर सकते हो। तो ये इसकी एक खास बात है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो डीआरडीओ ने इस टेक्नोलॉजी का जो है वो गठन किया है और बायोडाइजेस्टर यूनिट्स जो हैं वो लगाए जाएंगे अलग अलग जगह पे ताकि इन्वायरमेंट को प्रोटेक्ट किया जा सके और पानी को बचाया जा सके। ये एक खास चीज है कि पानी को बचाया जा सकता है। और biodigester is an indigenous green and cost effective technology है जिसके through armed forces in high altitude Himalayan area, क्योंकि वो यूज करते हैं वहां पे भी उनके पास कोई साधन नहीं होता जिसके कारण ये वहां पे यूज की जाती है। तो इसका याद रखना है कि वाटर और गैसेस को यूजेबल फॉर्म में कन्वर्ट किया जाएगा जिसको आप कुकिंग और इरिगेशन पर्पसेज के लिए पानी को जो है वो यूज कर सकते हो, गैस को कुकिंग पर्पज के लिए यूज किया जा सकता है। तो यहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन हमारे पास इंपॉर्टेंट होगी डीआरडीओ। डीआरडीओ के बारे में याद रखना है, चेयरमैन जी सतीश रेड्डी हैं, हेडक्वार्टर कहाँ पे, न्यू दिल्ली। और जो हमारे पास महाराष्ट्र मेट्रो रेल कॉर्पोरेशन है उसका हेडक्वार्टर नागपुर में है और चेयरमैन है दुर्गा शंकर मिश्रा, याद कर सकते हैं दुर्गा शंकर मिश्रा। नेक्स्ट आते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन के ऊपर। Which state launched Kisan Kalyan mission to double farmers income? कौन सी स्टेट ने किसान कल्याण मिशन स्टार्ट किया है फार्मर्स की इनकम को डबल करने के लिए? वेट कर रहा हूं, आपको 10 सेकंड दे रहा हूं इसको आंसर देने के लिए और आंसर को मेरे साथ मैच करना है। फटाफट चैट बॉक्स में आंसर को बता दें आंसर क्या होगा, और आपके टाइम पीरियड जो है वो यहां पे खत्म हो जाता है और आंसर क्या होगा इसका।
हमारी सबसे प्यारी स्टेट उत्तर प्रदेश, जिसके बहुत ही प्यारे चीफ मिनिस्टर हैं हमारे पास, कौन है? योगी आदित्यनाथ जी। और वहां की गवर्नर कौन है? गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल जी। तो याद रखना है उत्तर प्रदेश हमारा क्या होगा आंसर। तो आप देख सकते हैं योगी आदित्यनाथ जी मुस्कुराते हुए, और उन्होंने इस स्कीम को लॉन्च किया, Kisan Kalyan mission to double the farmers income, ताकि उनकी इनकम को हम डबल कर सकें। तो उसके लिए वो क्या करेंगे? उसके लिए वो करेंगे अलग अलग जगह पे आप कह सकते हो एग्जीबिशंस करेंगे, वहां पे जो है वो बड़े बड़े फार्मिंग यूनिट्स लगाए जाएंगे जिसमें सरकार जो है वो फसल को इम्प्लीमेंट करेगी और साथ में बेचेगी भी। इसमें किसान क्रेडिट कार्ड्स और सरकारी जो स्कीम्स हैं उनका लाभ फार्मर्स तक जो है वो पहुंचाया जाएगा। तो ये सारी सुविधाएं जो हैं वो उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट की तरफ से दी जाएंगी। तो आप देख सकते हो exhibition of agriculture and associate sector, तो उससे जुड़े हुए सेक्टर्स की एग्जीबिशन करेगी सरकार, अवेयरनेस क्रिएट करेगी कि किस तरह से जो है वो सरकार की स्कीम्स आपको लाभ दे सकती हैं, किस तरह से आप फार्मिंग करो, कौन से फर्टिलाइजर यूज करो, किस तरह की मिट्टी में कौन सी फसल होगी। ये सारी चीजें करने से उनकी इनकम जो है वो अपने आप ही बढ़ने के अनुमान जो है वो लगाए जा सकते हैं। तो इसका मतलब क्योंकि 2022 तक हमारे पास टारगेट है कि फार्मर्स की इनकम को क्या करना है, डबल करना है। तो यहाँ पे स्टेट इंपॉर्टेंट है हमारे पास, स्टेट कौन सी इंपॉर्टेंट होगी? उत्तर प्रदेश। चीफ मिनिस्टर बता चुका हूँ, गवर्नर मैं बता चुका हूँ, कैपिटल लखनऊ है इसकी। और अब बात हो जाती है यहाँ पे टाइगर रिजर्व की, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। और एक तो पीलीभीत टाइगर रिजर्व याद रखना, एक दुधवा टाइगर रिजर्व इसमें याद रखना, दो चीजें आप इसमें याद रखोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। Who launched Toycathon 2021 and Toycathon portal? किसने लॉन्च किया है टॉयकैथन 2021 और टॉयकैथन पोर्टल? फिर से आपको 10 सेकंड का टाइम दे रहा हूं आंसर को सोचने का, और आंसर का जो इस क्वेश्चन का आंसर देने के लिए आपने चैट बॉक्स के अंदर वेट कर रहा हूं आपका। तो आप फटाफट इसका आंसर देंगे। और आंसर क्या होना चाहिए इसका? आंसर होना चाहिए मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल भी जुड़ी हुई है इसके साथ और मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन भी जुड़ी हुई है। मतलब आंसर क्या होगा फिर? आंसर होगा बोथ ए एंड सी, मतलब स्मृति जुबीन ईरानी भी होगा मिनिस्टर ऑफ टेक्सटाइल, और साथ में रमेश पोखरियाल जी भी होंगे यूनियन मिनिस्टर ऑफ एजुकेशन। तो दोनों ने मिलकर इसको लॉन्च किया है और इसका मतलब है कि हमने टॉय सेक्टर के अंदर, नाम से पता लग रहा है, टॉय सेक्टर के अंदर हमने क्या करना है, अपनी काबिलियत को आगे बढ़ाना है, अपनी काबिलियत को आगे बढ़ाना है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो स्मृति ईरानी जी और रमेश पोखरियाल जी दोनों ने मिलकर टॉय हैकथन 2021 और टॉय कैथन पोर्टल को लॉन्च किया है। और ये दो वर्ड से मिलके बना है, टॉय एंड हैकथन, दोनों को मिला के क्या बनेगा, Toycathon. The idea behind the launch of Toycathon की सेल्फ रिलायंट बनाना है टॉय सेक्टर में, क्योंकि आज हम अस्सी परसेंट से ज़्यादा टॉयज जो इंडिया में हैं वो क्या करते हैं, इंपोर्ट करते हैं, और उसमें भी सबसे बड़ा हिस्सा जो है वो चाइना से है। तो इसलिए बहुत ज़रूरी है कि हमें इंडिया में इसको सेल्फ रिलायंट बनाना है, क्योंकि जिस तरह से हर सेक्टर में हम आत्मनिर्भर भारत की बात कर रहे हैं तो उसमें बहुत ज़रूरी है इसको। तो this is the first time when school children will innovate, design and computerize और conceptualize toys also for specially abled children.
मतलब इसमें एक कंपटीशंस रखे गए हैं ताकि बच्चे जो हैं वो अपना डिज़ाइन इनोवेट कर सकते हैं, वो बता सकते हैं किस तरह का टॉयज जो हैं वो मार्केट में आप देखना चाहते हो, अपना डिज़ाइन खुद वहाँ पे अपलोड कर सकते हैं। इसके लिए सरकार ने कुछ प्राइजेस जो है वो वहाँ पे रखे हैं, लेकिन हमारे लिए ये चीज़ इंपॉर्टेंट नहीं, हमारे लिए इसका मैस्कट इंपॉर्टेंट है। इसका जो हम कह सकते हैं कि जो ब्रांडिंग होगी वो किसके थ्रू होगी, तो एक सिंबल रखा गया जिसका नाम है टॉयकू। तो याद रखना है इसका ऑफिशियल मैस्कट कौन है, टाइकू। और थीम जो है वो नौ तरह के थीम्स हैं इसमें, हिस्टोरिकल थीम है, इसमें कल्चरल थीम है, अलग अलग तरह के थीम है। और दिसंबर 2020 में टॉय कैथन चैलेंज 2020 लॉन्च किया गया था, जो कि किसके साथ मिलकर लॉन्च किया गया था, अमेजॉन के साथ। तो ये भी आपने जो है वो याद रख लेना है, तो ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो ये चीज़ें सारी इंपॉर्टेंट है और हम टॉय सेक्टर में भी सफिशिएंट होने की बात कर रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। Which bank signed a memorandum of understanding with the Indian Army for the Bandhan Bank Shaurya salary account? पहले भी एक बैंक कर चुका है, अगर आप देखोगे दिसंबर महीने का even weekly third weekly current affair अगर आप देखोगे तो उसमें आपको मिल जाएगा एक क्वेश्चन जिसमें बैंक ऑफ बड़ौदा ने जो है वो एक सैलरी पैकेज अकाउंट निकाला था। यहाँ पे कौन निकाल रहा है, Bandhan bank Shaurya salary account जो है वो निकाल रहा है। तो नाम से पता लग रहा है कौन से ने निकाला है, बंधन बैंक ने। तो आंसर क्या होगा इसका, बंधन बैंक। तो आपको क्वेश्चन में ही आंसर मिल गया, तो इसका मतलब आपको यहाँ पे कोई भी मुश्किल नहीं होगी। लेकिन ये क्वेश्चन को मोस्ट इंपॉर्टेंट में कर लियो, उसके पीछे एक कारण है, क्योंकि हम बात किसकी कर रहे हैं, इंडियन आर्मी की बात हो रही है, तो इसलिए जो है ये आपके लिए क्या है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट आपके लिए क्या हो जाती है, एक और चीज, बंधन बैंक आपके पास जो है वो क्या हो जाता है, इंपॉर्टेंट हो जाता है। बंधन बैंक जो है वो फर्स्ट बैंक है जो ईस्टर्न पार्ट ऑफ इंडिया में पोस्ट इंडिपेंडेंस जो है वो सेटअप किया गया था। याद रख सकते हो आप इसको, क्योंकि इसका हेडक्वार्टर जो है वो कहाँ पे है, कलकत्ता में, वेस्ट बंगाल में, तो ईस्टर्न पार्ट में इसको स्टैब्लिश किया गया। एमडी और सीईओ कौन है, एमडी और सीईओ है चंद्रशेखर घोष, क्योंकि वेस्ट बंगाल में हेडक्वार्टर है तो वेस्ट बंगाल से बिलोंग करते हैं चंद्रशेखर घोष। और टैगलाइन क्या है, आपका भला सबकी भलाई। याद रखना है, आपका भला सबकी भलाई, ये टैगलाइन है बंधन बैंक की। बहुत इंपॉर्टेंट है, इस चीज को याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंटली। आप यहाँ पे देख सकते हो Bandhan Bank signed Indian Army to provide salary accounts for Indian Army personnel. उनके लिए इसके इसमें क्रेडिट कार्ड्स इशू किए जाएंगे, even Visa platinum debit card जो है वो किए जाएंगे, जिसमें एनुअल चार्जेस जो हैं वो ऑफ कर दिए गए हैं। इसमें जीरो बैलेंस सैलरी अकाउंट खोला जाएगा जिसमें सिक्स परसेंट तक इंटरेस्ट मिलेगा अगर एक लाख से आपके अकाउंट में ज़्यादा पैसे जमा हैं, तो बहुत इंपॉर्टेंट हो गया। और बैंकिंग आउटलेट्स अलग अलग जगह पे खोले जाएंगे जहां पे इंडियन आर्मी के यूनिट्स हैं, ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है। और एटीएम ट्रांजेक्शन्स के ऊपर जो चार्जेस लगेंगे अनलिमिटेड कर दी गई हैं और फ्री ऑफ कॉस्ट कर दी गई हैं। इवन दूसरे बैंक में भी अगर आप ट्रांजेक्शन करोगे तब भी आपके लिए फ्री है। और एक Shaurya Visa platinum debit card जो है वो दिया जाएगा जिसमें चार्जेस नहीं लगाए जाएंगे। तो बंधन बैंक के बारे में आपको पहले ही बता चुका हूं। नेक्स्ट आते हैं अगला क्वेश्चन।
और अगला क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट सेक्शन में करेंगे क्योंकि मोस्ट इंपॉर्टेंट सेक्शन के क्वेश्चन uh, खत्म हो चुके हैं। तो वेरी इंपॉर्टेंट सेक्शन में Tata Power and which bank joins hand for rooftop solar financing for MSMEs, ताकि एनर्जी को बचाया जा सके, एमएसएमईज जो हैं वो भी जो है वो इसका यूज कर सकें और सोलर पावर का ज़्यादा से ज़्यादा यूज करने से क्या होगा कि हमारी जो डिपेंडेंसी दूसरी इलेक्ट्रिसिटी के ऊपर है वो कम हो जाएगी। तो इसका मतलब न्यू एंड रिन्यूएबल एनर्जी का यूज जो है वो बढ़ जाएगा। तो इस आ, स्कीम के थ्रू जो है वो कौन जो है वो इसको पैसा प्रोवाइड करेगा, टाटा पावर जो है वो ग्रिड्स प्रोवाइड करेगी और बैंक का नाम जो है वो क्या है, सिडबी। और सब बच्चे फटाफट आंसर बता रहे हैं, इसका मतलब उन्होंने Current Affairs पढ़ा हुआ है। तो सिडबी आपके पास बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। सिडबी का मतलब small industrial development bank of India. इसका हेडक्वार्टर आपको कहां मिलेगा, इसका हेडक्वार्टर आपको मिलेगा लखनऊ उत्तर प्रदेश में। और इसको कब बनाया गया था, 1990 में इसको बनाया गया था। तो आप यहां पे देख सकते हैं Tata Power and SIDBI joins hand for rooftop solar financing for MSMEs. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखेंगे आप लोग। और the partnership will overcome the financing barriers for penetration of solar in the MSME sector. अब फाइनेंसिंग की कोई प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि आपको सिडबी जो है वो इसके लिए पैसा जो है वो प्रोवाइड कर रहा है। This rooftop solar financing is for the MSME customers of Tata Power for both off grid and on grid solar connection. इसका मतलब जो टाटा पावर से इसको खरीदेगा उनके जो कस्टमर्स होंगे उनको ये एमएसएमई को लोन जो है वो प्रोवाइड करेगा। कौन प्रोवाइड करेगा, सिडबी इसको पैसा फंड दे रहा है। और इसके ऊपर इंटरेस्ट जो है वो बहुत ही कम लगाया जा रहा है, लेस देन टेन परसेंट और विदाउट एनी कोलेटरल है। ये ये खास बात मतलब इसमें रखी गई है, कोई भी आपने कुछ भी जो है वो गिरवी नहीं रखना, सब कुछ विदाउट कोलेटरल है। और सिडबी के बारे में बता चुका हूं। और जो डिप्टी एमडी हैं वो कौन है, मनोज मित्तल एंड वी सत्या वेंकटा राव। तो आप एक नाम याद रखेंगे, मनोज मित्तल जो है वो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट आते हैं दोस्तों अगला question, who launched first of its kind freight business development portal. Again बहुत इंपॉर्टेंट है, फ्राइट बिजनेस डेवलपमेंट पोर्टल। मैं आपको दस सेकंड का टाइम दे रहा हूं, फटाफट आंसर को सोच लें, आंसर क्या होगा इसका। फटाफट मैं वेट कर रहा हूं आंसर की और सब बच्चों का आंसर मैं पढ़ रहा हूं इस टाइम पीरियड पे कि ये फ्राइट बिजनेस डेवलपमेंट पोर्टल जो है वो किसने लॉन्च किया है और ये रिलेटेड है इंडियन रेलवे से। अगर इंडियन रेलवे से रिलेटेड है मतलब मैं कौन से मिनिस्टर की बात कर रहा हूं, मैं बात कर रहा हूं पीयूष गोयल जी की। तो आंसर अगेन बहुत सिंपल हो गया, पीयूष गोयल इसका क्या होगा, आंसर होगा। तो आप देख सकते हैं ministry of railways Shri Piyush Goyal launched freight business developmental portal, one stop single window solution for all the needs of the freight customer. तो आपको पता है कि जिस तरह से फ्राइट जो हमारे ट्रांसपोर्ट है उसके ऊपर बहुत ज़्यादा काम किया जा रहा है और खास करके रेलवे, क्योंकि सस्ता भी है और आप कहीं भी जो है वो इसको पहुंचा सकते हो और प्रॉपर ट्रांसपेरेंसी रखने के लिए, अकाउंटेबिलिटी रखने के लिए पूरा पोर्टल ही जो है वो ऑनलाइन थ्रू जो है वो अब ऑपरेट होगा। मतलब सारी चीज़ें जो है वो ऑनलाइन ही ऑपरेट होंगी। किसी को जानना है कि यहाँ से यहाँ जाने में कितने चार्जेस लगेंगे, वो सब कुछ आप पोर्टल के ऊपर जो है वो देख सकते हो। मतलब अपनी फ्राइट रिक्वायरमेंट, जो भी सामान आपने भेजना है उसकी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग आप अपना ही ऑनलाइन पे देख सकते हो। तो बहुत ही अच्छा सिस्टम जो है वो रेलवे की तरफ से किया गया।
तो याद रखना है किसने लॉन्च किया है, श्री पीयूष गोयल जी ने। श्री पीयूष गोयल जी जो कि consumer affair, food and public distribution और ministry of commerce and industry भी जो है वो इनके अंडर आती है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। और कंज्यूमर अफेयर्स, फूड और पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन का एडिशनल चार्ज जो है वो इनको दिया गया था, खास करके जब रामविलास पासवान जी की डेथ हो गई थी। तो आप यहाँ पे देख सकते हो development portal ease of doing business को बढ़ाएगा और portal enables the customer to show the status of their freight requirement. जिस तरह के आपका सामान है उस तरह से आप वहां पे देख सकते हो। और इससे क्या होगा, ह्यूमन टू ह्यूमन इंटरेक्शन जो है वो कम हो जाएगी और सारा सिस्टम जो है वो ट्रांसपेरेंट हो जाएगा और आपको कोई भी सपोर्ट चाहिए तो वहां पे प्रोफेशनल सपोर्ट जो है वो प्रोवाइड की जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, India will sign memorandum of cooperation with which country on partnership in specified skilled worker. Simple है, एक आ, नाम दे दिया गया है स्पेसिफाइड स्किल्ड वर्कर। इसका मतलब क्या है कि आपको आ, अगर आप आ, अच्छे से सारा काम जानते हो, जो भी स्किल रिक्वायरमेंट है उस कंट्री की, तो आपको उस कंट्री में सरकार की तरफ से भेजा जाएगा। This is signed between India and which country. तो मेमोरेंडम ऑफ कोऑपरेशन एक साइन हुआ है। तो मैं यहाँ पे किस कंट्री की बात कर रहा हूँ, तो यहाँ पे मेरे ख्याल से टाइम की जरूरत नहीं है। ये रिसेंटली साइन हुआ है किस कंट्री के साथ, जापान के साथ साइन हुआ है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो cabinet approve signing of memorandum of cooperation between India and Japan on partnership in specified skilled worker. ये कैटेगरी एक अलग से डिक्लेयर कर दी गई है। अगर आप उस देश की भाषा जानते हैं, मतलब जापानीज जानते होंगे और आप काम में परफेक्ट होगे और वो टेस्ट पास कर लोगे सरकार का, तो आपको सरकार जो है वो वहां पे भेजेगी और वहां पे आप काम कर सकते हो। तो सिंपल से दो पॉइंट इसमें याद रख सकते हो कि इस मिनिस्टर मेमोरेंडम ऑफ कोऑपरेशन के अंदर क्या होगा, who qualify the required skill and Japanese language test, वो जो है वो 14 स्पेसिफाइड सेक्टर जो है वो जापान के अंदर आपको भेजा जाएगा। मतलब आप अलग अलग तरह के काम जो है वो वहां पे कर सकते हो जो 14 कैटेगरी के अंदर सरकार ने बताए हुए हैं। और इन वर्कर्स को जापानीज गवर्नमेंट के द्वारा एक न्यू स्टेटस ऑफ रेजिडेंस दिया गया जिसका नाम रखा गया स्पेसिफाइड स्किल्ड वर्कर, और जो कि इंडिया से बिलोंग करेंगे। तो ये बात आपने याद कर लेनी है, बहुत ही सिंपल है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, who is elected as the president of Central African Republic for second term. दूसरी बार जो है वो सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिक के जो है वो प्रेसिडेंट बन गए हैं। तो किसके नाम की मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ और किस पर्सन की मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ, ये आपने मुझे बताना है। और अगेन आंसर कोई बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है, अगर आप थोड़ा सा एलिमिनेट करके देखेंगे तो आपको आंसर मिल जाएगा। आंसर क्या होगा इसका? आंसर होगा फाउस्टिन आर्चेंज तोद्रे। तो नाम को याद कर लें इसको, सिर्फ चाहे फर्स्ट नाम ही याद कर लें, फॉस्टिन अर्चेंज, फॉस्टिन अर्चेंज। तो यही नाम अगर आप याद कर ले तो यही बहुत होगा, क्योंकि आप यहां पे देख सकते हो Central African Republican president Touadera wins re election, वो दोबारा से जो है वो जीत चुके हैं। नाम थोड़ा सा आपको डिफिकल्ट लग रहा होगा, इवन uh, इसको uh, जो बोलना भी जो है वो मुश्किल है, लेकिन इसलिए मैं आपको कह रहा हूँ कि पहला नाम जो है वो जरूर याद कर लें, क्योंकि आर्चेंज और फाउस्टिन जो है वो आसान है और आप आराम से कर सकते हैं। और ये ऐसा क्वेश्चन जो है वो पूछने के चांसेस जो है वो बढ़ जाते हैं जो रिसेंटली जो है वो किसी ना किसी कंट्री के प्राइम मिनिस्टर या प्रेसिडेंट जो है वो क्या हुए हैं, अपॉइंट हुए हैं। और फिर आपने इसमें एक चीज़ और याद रखने के लिए आप कर सकते हो कि ये कौन सी पार्टी से जो है वो ये बिलोंग करते हैं, ये भी आप साथ में देख सकते हैं कि कौन सी पार्टी से ये बिलोंग करते हैं। और ये इलेक्शंस जो हैं वो अभी रिसेंटली 27 दिसंबर को हुए थे और इसके लिए आपने बहुत ही इंपॉर्टेंटली इस बंदे का नाम याद कर लेना है। और इनकी पार्टी का नाम क्या है, UHM, बहुत ही अच्छा नाम है, that is United Hearts Movement. तो याद रखना यूनाइटेड हर्ट्स, HEART है, हर्ट मतलब दिल, तो हर्ट्स मूवमेंट, तो याद रखना यूनाइटेड हर्ट्स मूवमेंट। नेक्स्ट आते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है who is appointed as the first deputy general secretary of All India Football Federation. और ये पहली बार हुआ है कि किसी डिप्टी जनरल सेक्रेटरी को अपॉइंट किया गया है, first deputy general secretary of All India Football Federation. फिर इसमें हम ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन के बारे में भी जानेंगे कि वो क्या है, मतलब उसका हेडक्वार्टर जो है वो कहाँ पे है। तो 10 सेकंड का टाइम दे रहा हूँ, फटाफट आप आंसर को सोच लें। और इसमें से 4 सेकंड जो है वो आपके निकल चुके हैं, 6 निकल चुके हैं, 8 हो चुके हैं। और अब हम बात करेंगे आंसर की। आंसर क्या है? अभिषेक यादव। आंसर क्या होगा? अभिषेक यादव। ये फॉर्मर इंडियन फुटबॉलर हैं जो कि फर्स्ट डिप्टी जनरल सेक्रेटरी बने हैं ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन की, और जिसका हेडक्वार्टर कहां पे है? न्यू दिल्ली है। और उसके प्रेसिडेंट कौन है? आपको ऑप्शन के अंदर ही मिल जाएगा प्रेसिडेंट कौन है ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन के, प्रफुल्ल पटेल। तो first deputy general secretary, photo देख सकते हो आप, तो आपको नाम याद रहेगा। Former India striker Abhishek Yadav appointed as All India Football Federation first deputy general secretary. तो आप यहां भी देख सकते हैं, it is the first time for a former national player has been appointed as the high ranked position in the All India Football Federation. He was the member of All India Football Federation, has been serving as the national team director since January 2018. आपके लिए इंपॉर्टेंट नाम जो है वो सिर्फ क्या है, वो है अभिषेक यादव। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, who has received orders worth rupees INR 758 crore, मतलब ऑलमोस्ट साढ़े सात सौ crore from the Ministry of Defence for supplying high mobility vehicles to the Indian Army. तो किस कंपनी को मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस की तरफ से ऑर्डर दिया गया है कि हाई मोबिलिटी व्हीकल्स, मतलब बहुत हैवी व्हीकल्स जो हैं वो इंडियन आर्मी को बना के देने हैं। मैं कौन सी कंपनी की बात कर रहा हूं? जो डिफेंस ने, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने ऑर्डर दिया है। तो फटाफट आंसर बताएंगे। 10 सेकंड का टाइम, जिसमें से 2 सेकंड जा चुके हैं, अभी 4 सेकंड उसमें खत्म हो गए हैं, 6 सेकंड खत्म हो गए हैं, 8 सेकंड जो है वो वहां पे खत्म हो चुके हैं। अब टाइम आ चुका है कि क्या इसका आंसर होगा। आंसर है दोस्तों इसका BEML। BEML का मतलब है भारत अर्थ मूवर्स लिमिटेड। तो याद कर लें, भारत अर्थ मूवर्स लिमिटेड इसका क्या होगा, आंसर होगा। तो इनको ये ऑर्डर मिला है, तो सिंपल क्वेश्चन है, एक साल का टाइम पीरियड है कि इन्होंने ये बना के जो है वो देना है। और कौन से प्लांट में ये बनाएंगे, ये बनाएंगे BEML का जो पलक्कड़ प्लांट है जो कि केरला के अंदर है, वहां पे ये इसको मैन्युफैक्चर करेंगे। तो लॉजिस्टिक मैनेजमेंट आर्मी की जो है वो बहुत ही अच्छी हो जाएगी अगर इसको आप जो है वो यूज करते हैं। पिक्चर के अंदर देख सकते हैं, तो इस तरह के व्हीकल जो है वो बना के देने हैं जिसमें आर्मी का जो लॉजिस्टिक डिमांड है वो यहाँ पे जो है वो संभल सकता है पूरा का पूरा, इसमें जो है वो यूज कर सकते हैं इसको ट्रूप्स को लेके जाने में, इवन स्टोर करने में कोई चीज़ को, तो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो 758 करोड़ रुपीस का ऑर्डर जो है वो दिया गया है किसको, BEML। BEML का मतलब है भारत अर्थ मूवर्स लिमिटेड, जो कि बेंगलुरु बेस्ड कंपनी है, कर्नाटका में मतलब इसका हेडक्वार्टर होगा। नेक्स्ट आते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन के ऊपर, और आप ये क्वेश्चन बहुत ही अच्छे से कर सकते हो क्योंकि ये क्वेश्चन एक बार हम पहले भी कर चुके हैं लास्ट मंथ, और ये दोबारा से रिपीट हुआ है क्योंकि इस बार इनको अप्रूवल मिल गया है, पहले अप्रूवल नहीं मिला था। Which organisation will provide USD 105 million, इसका मतलब 767 crore to improve West Bengal inland water transport. तो कौन सी ऑर्गेनाइजेशन ने वेस्ट बंगाल के अंदर वाटर ट्रांसपोर्ट को इंप्रूव करने के लिए पैसा जो है वो दिया है, कौन सी ऑर्गेनाइजेशन की यहाँ पे हम बात कर रहे हैं? तो आंसर बताएंगे फटाफट, 10 सेकंड का टाइम जिसमें से 2-3 सेकंड निकल चुके हैं आपके, और फटाफट आंसर को बताएंगे। आंसर क्या होगा इसका? आंसर होगा International Bank for Reconstruction and Development, मतलब मैं बात कर रहा हूं किसकी, वर्ल्ड बैंक की। तो आंसर क्या होगा इसका, वर्ल्ड बैंक होगा। वर्ल्ड बैंक के प्रेसिडेंट हैं डेविड आर मालपास और हेडक्वार्टर कहां पे, वॉशिंगटन डीसी। तो आप यहां पे देख सकते हो the World Bank signed a 105 dollar million project to improve water transport in the West Bengal. Recently West Bengal में इलेक्शन है तो बहुत जरूरी है कि आपको पता होना चाहिए। चीफ मिनिस्टर है ममता बनर्जी, गवर्नर कौन है, जगदीप धनखड़ जी, जगदीप धनखड़। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये प्रोजेक्ट साइन किया है Government of India, Government of West Bengal और जो International Bank for Reconstruction and Development है, जो कि पुराना नाम है वर्ल्ड बैंक का। वो इससे इनलैंड वाटर ट्रांसपोर्ट इंप्रूव होगा, उससे क्या होगा, लॉजिस्टिक्स इंप्रूव होंगे और स्पेटियल डेवलपमेंट प्रोजेक्ट जो है वो अपने आप ही इंप्रूव हो जाएगा। और गाइस ये IBRD ने प्रोवाइड किया है और इससे क्या होगा, वाटर ट्रांसपोर्ट अच्छा हो जाएगा। वर्ल्ड बैंक के बारे में पहले ही बात कर चुके हैं। तो वेस्ट बंगाल आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि यहाँ पे मिलेगा सुंदरवन बायोस्फीयर रिजर्व आपको मिल जाएगा। यहीं पे आपको कौन सा मिलेगा, यहीं पे आपको मिलेगा महानंदा नेशनल पार्क, अगेन बहुत इंपॉर्टेंट है, और साथ ही साथ गोरुमारा नेशनल पार्क भी आपको यहीं पे मिलेगा। नेक्स्ट आते हैं, which state become the first group of states to complete 3 out of 4 citizen scheme stipulated by the Ministry of Finance. Ministry of Finance ने जो 4 स्कीम स्टार्ट की थी उसमें से 3 स्कीम्स को पूरी तरह से इंप्लीमेंट कर चुकी हैं, ये 2 स्टेट्स कौन सी बनी हैं? तो यहाँ पे आपको दो दो के ग्रुप में 4 ऑप्शंस दिख रहे हैं, तो फटाफट आंसर बताएंगे, 10 सेकंड का टाइम और आपका आंसर जो है वो आना स्टार्ट हो गया और बहुत से बच्चे आंसर जो है वो फटाफट दे रहे हैं, इसका मतलब उनकी तैयारी जो है वो बिल्कुल हो चुकी है।
आंसर क्या होगा इसका? आंसर होगा मध्य प्रदेश और आंध्र प्रदेश, दोनों ही आंसर बहुत इंपॉर्टेंट है। शिवराज चौहान और यहाँ पे आपको मिलेंगे जगमोहन रेड्डी, दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट चीफ मिनिस्टर्स हैं मध्य प्रदेश एंड आंध्र प्रदेश, क्योंकि आंध्र प्रदेश तो जाना ही इसलिए जाता है कि बहुत ज़्यादा स्कीम्स वो सिटीजन सेंट्रिक जो है वो स्टार्ट करते हैं, तो उनको रिवॉर्ड दिया गया है रिफॉर्म्स के लिए। इवन दोनों स्टेट्स को एक्स्ट्रा पैसे दिए जाएंगे। कौन सी तीन स्कीम्स इन्होंने अच्छे से इंप्लीमेंट किए हैं? One nation one ration card, ease of doing business reforms, urban local bodies reform. तो इसके लिए सरकार इनको एक्स्ट्रा पैसा दे रही है, one thousand four crore rupees, huge amount जो है वो दी जा रही है दोस्तों, वन थाउजेंड फोर करोड़ रुपीज। और ये एक हज़ार चार करोड़ रुपए जो है वो special assistance to states for capital expenditure. और ये पैसा कहाँ पे खर्च करेंगे? ये rural development, water supply, irrigation, education, transport, urban development, मतलब इन्हीं चीज़ों के ऊपर जो है वो खर्च करना है। जिसमें से आंध्र प्रदेश को जो है वो पैसा मिला है three thirty four crore rupees, three forty four sorry, and जो मध्य प्रदेश है उसको ज़्यादा मिला है सिक्स सिक्सटी करोड़ रुपीज जो है वो मध्य प्रदेश को मिला है। It depends on the area and the population. So Madhya Pradesh को ज़्यादा मिला है और आंध्र प्रदेश को कम मिला है। लेकिन आपने नाम याद रखना है कि किस किस को जो है ये प्रोजेक्ट मिला है और किसको ये पैसे जो है वो एक्स्ट्रा मिलेंगे। तो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने ये पैसा दिया है, Nirmala Sitharaman ji, minister of state Anurag Singh Thakur हैं। तो इससे क्या होगा, स्टेट का बजट भी जो है वो अच्छा होगा और साथ ही साथ कैपिटल एक्सपेंडिचर जो सरकार करेगी जिसमें पैसा आएगा, टैक्स रेवेन्यू भी सरकार का क्या होगा, इंक्रीज होगा। नेक्स्ट आते हैं Bob Brett, famous tennis coach of which country passed away. Recently उनका देहांत हो गया, तो बताएंगे वो कौन सी कंट्री से बिलोंग करते थे और बहुत ही फेमस टेनिस कोच जो हैं वो रह चुके हैं। तो सिर्फ नाम याद रखना है, गेम याद रखनी है टेनिस, और साथ ही साथ कंट्री तो आप याद रख ही लेंगे साथ में, क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंटली ये पर्सन जो है वो जाने जाते हैं। इवन बहुत से न्यूज़पेपर ने इस न्यूज़ को कवर किया है। और कौन सी कंट्री से बिलोंग करते हैं? ऑस्ट्रेलिया से बिलोंग करते हैं, ऑस्ट्रेलिया से ये बिलोंग करेंगे। नेक्स्ट आते हैं दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सेक्शन की तरफ, और ये रहा पहला question. Reserve Bank of India announce the introduction of legal entity identifier for all payment transactions of rupees dash. इसका मतलब क्या हो गया कि कितने रुपए या उससे ज्यादा की ट्रांजैक्शन के लिए आपको लीगल एंटिटी आइडेंटिफायर एक चाहिए होगा, जिसके लिए आपको अप्रूवल चाहिए होगी। तो कितने ट्रांजैक्शन की हम यहाँ पे बात कर रहे हैं। तो फिर से 10 सेकंड का आपको टाइम दे रहा हूं और ये बहुत ज़रूरी है। और इसमें आपको एक 20 डिजिट का ग्लोबल रेफरेंस नंबर दिया जाएगा टू आइडेंटिफाई लीगल एंटिटीज जो इसमें पार्टिसिपेट कर रही हैं आपकी फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस में। तो उसके लिए आपको लीगल अथॉरिटी जो है वो चाहिए ही चाहिए। तो वो कितनी ट्रांजैक्शंस की बात करें, 50 करोड़ एंड अबव। अगर ट्रांजैक्शन 50 करोड़ या उससे ज़्यादा है तो आप जो है वो क्या करोगे, लीगल एंटिटी आइडेंटिफायर जो है वो आपको चाहिए होगा। मतलब जो भी फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन के अंदर इन्वॉल्व है, जो भी पार्टिसिपेट कर रहा है, तो उसकी लीगल एंटिटीज चाहिए होगी। तो ये आरबीआई की तरफ से कहा गया है 50 करोड़ एंड अबव। तो याद कर ले, बहुत इंपॉर्टेंट है। आरबीआई के जो डिप्टी गवर्नर हैं, अक्टूबर में अपॉइंट हुए थे, जो एक पोजीशन खाली थी, एम राजेश्वर राव। पिछले तीन दिन से हम कर रहे हैं, बीबू प्रसाद कनगो, महेश कुमार जैन और मिशेल देबापात्रा। तो याद कर लें, इनका नाम बहुत इंपॉर्टेंट है।
और लीगल एंटिटी आइडेंटिफायर जो है वो large value of transaction RTGS और एनईएफटी जब करोगे, ये कब से अप्लाई होगा ये भी आपने याद करना है, ये अप्रैल से जो है वो क्या होगा, अप्लाई हो जाएगा, फर्स्ट अप्रैल 2021। तो लार्ज वैल्यू ट्रांजैक्शंस जो भी होंगी वो स्टार्ट हो जाएंगी और ये रिपोर्ट जो है वो जनवरी 2021 में दी गई है और ये आरबीआई के under section 10(2 under section 18 of the payment and settlement system के अंदर आएगा। कई बार पूछ सकते हैं कौन से एक्ट के अंदर आता है, payment and settlement system act of 2007। इसमें 20 डिजिट का एक ग्लोबल रेफरेंस नंबर दिया जाएगा ताकि आइडेंटिफाई कर सको कि कौन फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन के अंदर इन्वॉल्व है। इससे क्या होगा, उसकी आइडेंटिटी जो है वो ग्लोबल लेवल पे जो है वो ईजी हो जाएगी, तो वो ग्लोबल लेवल पे आप इशू करवा सकते हो। नेक्स्ट आते हैं, TRIFED will establish 5 Trifood parks in which state. तो ट्राइफेड कौन सी स्टेट में जो है वो 5 फूड पार्क्स लगा रही है ताकि ट्राइबल कम्युनिटी को बूस्ट किया जा सके, ट्राइबल कम्युनिटी के जो प्रोडक्ट्स हैं हम अलग अलग जगह पे बेच सकें। तो ये आपने आंसर बताना है। फिर से 10 सेकंड का टाइम दूंगा, लेकिन ये 10 सेकंड से भी पहले आप दे सकते हो। इसके साथ एक और एनजीओ टाइप जो ऑर्गेनाइजेशन है वो भी जो है वो इसमें गठबंधन कर रही है, अखिल भारतीय वनवासी कल्याण आश्रम जो कि छत्तीसगढ़ से बिलोंग करता है, तो वो भी इसके अंदर जो है वो सहयोग देगी और ये ट्राइबल की इनकम को बढ़ाने का निश्चय जो है वो किया गया है। तो ये कहाँ पे होगा, ये मध्य प्रदेश की 5 डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर इसको लगाया जाएगा, 5 ट्राई फूड पार्क्स जो है वो लगाए जाएंगे। ट्राई फूड के बारे में हम आ, हर रोज बात करते हैं। ट्राइफेड का मतलब है tribal cooperative marketing development federation of India. तो आप यहाँ पे देख सकते हो ट्राइफेड साइंस अखिल भारतीय वनवासी कल्याण आश्रम, तो उन्होंने ट्राई फूड पार्क्स बनाने हैं कहाँ पे, मध्य प्रदेश। तो मेन जो पर्पस है वो यही है कि हमने ट्राइबल फॉरेस्ट जो हैं, फॉरेस्टर्स हैं या गैदरर्स हैं, वो जितना भी माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस लेके आते हैं उसको किस तरह से हम मार्केटिंग कर सकते हैं कि लोग उसको खरीदें और उनकी इनकम जो है वो बढ़ जाए। तो मेन इनिशिएटिव जो है वो यही है। मध्य प्रदेश के बारे में ऑलरेडी बात हो चुकी है। मध्य प्रदेश के जो चीफ मिनिस्टर हैं वो कौन है, वो हैं शिवराज चौहान, और गवर्नर कौन है, आनंदीबेन पटेल जी। क्योंकि लालजी टंडन जी का देहांत हो गया तो इनको एडिशनल चार्ज जो है वो दिया गया है। तो यहाँ पे आपको मिलेगा पन्ना बायोस्फीयर रिजर्व, यहाँ पे मिलेगा पेंच नेशनल पार्क, यहीं पे मिलेगा पंचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व, यहीं पे मिलेगा बांधवगढ़ नेशनल पार्क, बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट। यहीं पे आपको मिलेगा कौन सा टाइगर रिजर्व, एक और बहुत ही फेमस टाइगर रिजर्व मिलेगा कान्हा टाइगर रिजर्व, अगेन बहुत फेमस। नेक्स्ट आते हैं world orphans day, six of Jan, most important day में इसको मार्क कर सकते हो आप, वर्ल्ड ऑर्फन डे। खास करके इसको एक नाम से और भी जाना जाता है जो कि आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, world day of war orphans भी कहा जाता है इसको, world day for war orphans. मतलब ये अवेयरनेस क्रिएट करता है कि बच्चों ने बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट सिचुएशन जो है वो देखी है ड्यूरिंग दी वॉर या ड्यू टू वॉर, जो कि बाद में उनका बचपन जो है वो छीना गया और या फिर बाद में वो बहुत ही आ, आ, अलग कंडीशंस में वो रहे जिसके कारण उनका मेंटल जो लेवल है वो बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो गया। तो उनको आ, किसी ना किसी तरह से अलग अलग चीज़ें प्रोवाइड करने के लिए ये चीज़ें जो है वो की जाती हैं ताकि ह्यूमैनिटेरियन और सोशल लेवल पर जो है वो हम उनकी सहायता कर सकें। तो वर्ल्ड ऑर्फन्स डे 2021 सिक्स्थ जैन को मनाया गया, तो इसको याद रखोगे।
और इसके लिए एक ऑर्गेनाइजेशन इंपॉर्टेंट है, लेकिन हमारे लिए वो इंपॉर्टेंट नहीं है, आपके लिए आपको एग्जाम में नहीं पूछा जा सकता वो। अदरवाइज ऑर्गेनाइजेशन का नाम है एसओएस इन्फेंट, जो कि पेरिस और फ्रांस बेस्ड है, तो आपने याद नहीं रखना। नेक्स्ट आते हैं veteran congressman and former Maharashtra minister Vilas Patil Undalkar dies, उनका देहांत हो गया। तो नाम आप थोड़ा सा याद रख सकते हो, विलास पाटिल करके जो है वो याद रख सकते हो। और महाराष्ट्र के मिनिस्टर रह चुके हैं और कहाँ से बिलोंग करते हैं, कौन सी पार्टी से बिलोंग करते हैं, ये बिलोंग करते हैं कांग्रेस से। और 82 मतलब बयासी साल की उम्र में 82 इयर्स के थे ये जब इनका देहांत हुआ, और सात बार एमएलए रह चुके हैं, इसलिए बहुत ही फेमस लीडर में से नाम लूंगा इनका। और पॉपुलरली नोन एज काका, इनको काका भी कहा जाता था खास करके महाराष्ट्र के अंदर। तो याद रखना आपने, आ, हमारे लिए और कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं है, सिर्फ नाम इंपॉर्टेंट है विलास पाटिल, या फिर स्टेट इंपॉर्टेंट है महाराष्ट्र। नेक्स्ट आते हैं वन लाइनर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के ऊपर। 2020 is the eighth warmest year in India since 1901। और ये किसने कहा है? ये कहा है आईएमडी ने। तो इसको हमारे लिए इंपॉर्टेंट कर लो, मार्क कर लो इंपॉर्टेंट को। आईएमडी का मतलब है India meteorological department, India meteorological department, जिसका हेडक्वार्टर कहाँ पे? न्यू दिल्ली। और डायरेक्टर जनरल कौन है मेट्रोलॉजी के? डॉक्टर मृत्युंजय मोहापात्रा और डॉक्टर एम मोहापात्रा भी आप याद कर सकते हैं, याद रखेंगे एम मोहापात्रा। और एट्थ वार्मेस्ट ईयर 1901 से लेके आज तक 2020 में ये एट्थ वार्मेस्ट ईयर है, ये रिपोर्ट दी गई है आईएमडी की तरफ से। और इस रिपोर्ट का नाम था statement on climate of India during 2020। Next, India expected to grow at 5.4% in fiscal year 2021-22, World Bank report. तो उन्होंने कहा है कि अब तक तो इंडिया जो है या बहुत सी कंट्रीज जो है वो इस टाइम पीरियड पे कॉन्ट्रैक्ट कर रही थी, लेकिन अब इंडिया जो है वो ग्रो करेगा किस परसेंटेज पे? 5.4% पे, वर्ल्ड बैंक की तरफ से ये कहा गया है। वर्ल्ड बैंक के बारे में आज हम बात कर चुके हैं। Next, RBI announces operationalisation of payments infrastructure development fund scheme. तो आरबीआई ने जो पेमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड है उसको लागू जो है वो कर दिया है। तो आपने याद रखना है कि स्कीम के बारे में इसने आरबीआई में जो है 345 करोड़ रुपीस जो हैं वो आरबीआई ने लगा दिए हैं। तो याद रखना है 345 करोड़ रुपीस जो हैं वो आरबीआई ने इसके ऊपर लगा दिए गए हैं और स्कीम जो है वो ये स्टार्ट हो जाएगी तीन साल के लिए, मतलब इसका टाइम पीरियड एक जैन से स्टार्ट होगा और ये तीन साल के लिए किया की जाएगी, लागू की जाएगी। और आरबीआई के जो डिप्टी गवर्नर हैं बीपी कनगो जी, विभू प्रसाद कनगो जी, तो वो इसके क्या होंगे, हेड होंगे। मतलब पूरा पीआईडीएफ जो पेमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड है उसके पूरी जिम्मेवारी जो है बीपी कनगो जी के पास होगी। Next, Indian government SLNP and Ujala programme marks their sixth anniversary on fifth January 2021। तो आपने याद रखना है यहाँ पे एसएलएनपी को कि एसएलएनपी का मतलब क्या है और उजाला का मतलब जो है वो यहाँ पे क्या है। एसएलएनपी का मतलब है street lighting national programme, Ujala का मतलब है Unnat Jyoti by affordable LED for all.
तो दोनों स्कीम्स को जो है वो छः साल हो चुके हैं, दोनों स्कीम्स को आपने क्या रखना है, याद रखना है। और इसको इंप्लीमेंट करने की जो पूरी की पूरी जिम्मेवारी थी वो किसके पास थी, energy efficiency services limited EESL के पास थी। तो याद रखना है छः साल इस स्कीम को हो चुके हैं। Next, SBI mutual fund raises its stake in the CSB bank to 5.01% from 4.96%, मतलब उन्होंने कुछ परसेंटेज स्टेक जो है वो सीएसबी बैंक में और खरीद लिया है। नेक्स्ट, बॉब ब्रेट जो है वो कौन सी कंट्री से बिलोंग करते थे, ऑस्ट्रेलिया से, और कौन सी गेम से बिलोंग करते थे, टेनिस से। ये दोनों चीजें आपने याद रखनी है। अब आते हैं सिक्स्थ ऑफ जैन 2021 के आंसर की बारी आ चुकी है। तो क्वेश्चन क्या था, Which country will join the Five Eyes to respond against the threats faced by the Uyghurs as of January 2021? तो उग्योर्स एक कम्युनिटी है, माइनॉरिटी है बेसिकली चाइना की, तो उनसे थ्रेट था जिसके कारण बचने के लिए एक फाइव आईज ग्रुप बनाया गया था। लेकिन अब जो है वो छठा जो ग्रुप, छठी कंट्री जो है वो उसके अंदर शामिल होने जा रही है, और वो छठी कंट्री कौन सी होगी, छठी कंट्री होगी जापान। तो याद कर ले आंसर क्या होगा इसका, जापान होगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं तीन आंसर जो है बेहतर आंसर में से चुने गए हैं, जिसमें पहला नाम है पूजा जैना का, जिन्होंने एक दो चीज़ें एक्स्ट्रा बताई हमें आ, कि इनमें पांच कंट्रीज कौन सी है, Australia, Canada, New Zealand, United Kingdom and United States. ये पांच कंट्रीज ऑलरेडी इसमें हैं। ये इस कम्युनिटी को या और भी तरह के चाइना का जो थ्रेट है उससे बचने के लिए इसको बनाया गया। और जापान के बारे में यहाँ पे बताया गया है, कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन आपको बताई गई है, तो इसलिए इनका आंसर जो है वो चुना गया है। नेक्स्ट, मार्टिन जेम्स का आंसर चुना गया, उसके पीछे एक कारण था कि इन्होंने ये बताया कि कौन कौन सी कंट्रीज जो हैं वो कब कब ऐड हुई। तो फाइव आईज ग्रुप जो है इसमें यूके और यूएस ने इसको बनाया था 1946 में, कनाडा ने ज्वाइन किया बाद में 1948 में, फिर ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड ने भी जो है वो इकट्ठे ज्वाइन किया 1946 में। तो यूएस और यूके ने इकट्ठा बनाया इसको 1946, कनाडा 1948 दो साल के बाद जो है वो ज्वाइन कर लेता है, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड 1956 में ज्वाइन करते हैं। नेक्स्ट, मुता पुष्पा, इनका आंसर जो है वो चुना गया, उसके पीछे कारण था कि इन्होंने जो है वो जापान के पांच मेन आइलैंड्स बताए हैं, तो वो नाम जो है वो आप यहाँ पे देख सकते हो। और प्राइम मिनिस्टर योशिहिडे सुगा, वो सबको पता है कि शिंजो आबे जी जो है वो हेल्थ के कारण रिजाइन कर चुके थे, और Japan is way to become the sixth eye. तो याद करनी है जो भी एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन आपको मिल रही है। अब आते हैं question of the day. Question of the day क्या है, where was the 2028 edition of the world largest multi sport event Olympic Games scheduled. तो याद रखना है मल्टी स्पोर्ट इवेंट का नाम क्या, ओलंपिक, ओलंपिक गेम जो है वो 2028 में कहाँ पे शेड्यूल्ड है, तो याद रखना है। तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में इसको मार्क करना है क्योंकि एग्जामिनर भी आपको ऐसे कंफ्यूज करेगा, क्योंकि इस क्वेश्चन का आंसर जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो guys thank you for watching this video, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। लेकिन आपने दो काम करने हैं कि आपने वीडियो को यार सब्सक्राइब कर देना है और वीडियो को लाइक कर देना है, ताकि आप रोज Current Affairs को इसी तरह से करते रहें, रिवाइज करते रहें, और बेल बटन को प्रेस कर दें ताकि आपको नोटिफिकेशन ऑन टाइम मिल सके। और ये अफेयर्स क्लाउड का प्रॉमिस है कि ये आपके कॉन्फिडेंस को जरूर बूस्ट करेगा और 100% आपका कॉन्फिडेंस इंप्रूव होगा, क्योंकि अगर इस तरह से Current Affairs करोगे तो कोई भी Current Affairs गलत नहीं होगा।
और ये अफेयर्स क्लाउड का प्रॉमिस है कि अगर आप Current Affairs को अच्छी तरह से पढ़ रहे हो, पीडीएफ्स को पढ़ रहे हो, वीडियोस को देख रहे हो, तो आपका करंट अफेयर सेक्शन में कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं आएगी, क्योंकि 90% ऑफ द current affair जो है वो जो आपके एग्जाम में आते हैं वो अफेयर्स क्लाउड के द्वारा कवर किए जाते हैं। और गाइस थैंक यू। लाइफ को बहुत ज़्यादा सीरियस नहीं लेना हमने, आ, पढ़ना है, आराम से पढ़ना है, खुश रहना है, सबसे बहुत ज़रूरी है खुश रहना है, क्योंकि खुश रहोगे तो आपका एग्जाम अपने आप ही क्लियर हो जाएगा। Thank you guys for watching this video, take care, bye bye.